बहुत बढ़िया है।
सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। मैं शमशेर सिंह विरक आप सभी का स्वागत करता हूं फार्मिंग ज्ञान चैनल में। किसान भाइयों, मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं गेहूं में lassi और दही का प्रयोग। जो छाछ होती है उसका मैं प्रयोग बताऊंगा आप लोगों को, और दही का प्रयोग। तो किसान भाइयों, फसल में हरापन और अच्छी ग्रोथ के लिए दही काम करता है या lassi क्या क्या काम करती है। जो हमारा दही होता है उसका क्या काम है गेहूं की फसल में, जैसे ग्रेनिश बढ़े, उसका हरापन आए और क्लोरोफिल की मात्रा बढ़े। लेकिन हमारे किसान भाइयों को इस वीडियो को ज़रूर देखें जो गेहूं की फसल खेती कर रहे हैं हमारे किसान भाई। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए, आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा शुरू से अंत तक।
जो किसान भाई इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी को ज़रूर दबाएं।
किसान भाइयों, गेहूं की फसल में lassi यानी छाछ और दही का प्रयोग करने से हमको कितना रिजल्ट मिलने वाला है, इस बारे में मैं आप लोगों को पूरी जानकारी दूंगा। इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। तो भाइयों, जैसे कि गेहूं की फसल 75 यानी 70 दिन की जो हो चुकी है, उसमें दही का प्रयोग कैसे किया जाए, उसको तैयार कैसे करना है प्रयोग के लिए, मात्रा कितनी चाहिए। तो भाइयों, जो दही है आपका वो घर का दही होना चाहिए, जमाया हुआ दही हो। जो हम मार्केट से लेके आते हैं उसमें जो है क्रीम की मात्रा नहीं होती है, क्रीम निकाल ली गई होती है, जिस कारण उसमें घी की भी मात्रा नहीं होती है। और पूरा काम इसमें जो घी की मात्रा होती है, जो घर पे तैयार किया गया दही है, उसको हम 4 से 5 दिनों के लिए ढक के तांबे की धात उसमें डाल दें अगर, यानी तांबे के सिक्के डाल दें, उसके बाद में दही का प्रयोग करें। मात्रा कम से कम 3.5 किलो दही होना चाहिए एक एकड़ के लिए। स्प्रे करना है इसका। आप देख सकते हैं वीडियो में ये जमाया हुआ दही है, घर पे तैयार किया गया है। अब इसको 4 से 5 दिनों तक ढक के रखा जाएगा। तो इसको जो है भाइयों, जो हम मार्केट से लेके आते हैं उसमें घी की मात्रा नहीं पाई जाती है और इसमें घी की मात्रा भरपूर मात्रा में है। जब हम इसका स्प्रे करेंगे अपनी गेहूं की फसल पे तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया तेज़ हो जाएगी, जिस कारण जो पौधे हैं भोजन बनाना उनका काम और भी तेज़ हो जाएगा, जिस कारण हमारी जो फसल है वो ग्रोथ करेगी और ग्रीनिश बढ़ेगी और क्लोरोफिल की मात्रा तेज़ी से बढ़ेगी, जिस कारण पत्तियां हरी होंगी और जो बालियां आने वाली हैं, जो दाना आने वाला है भरपूर मात्रा में होगा। अब बात करते हैं lassi पे। जैसे कि हम घी निकाल के छाछ तैयार करते हैं तो lassi जो होती है उसको कैसे प्रयोग करना है, कितनी पुरानी होनी चाहिए, lassi का काम भी क्या है गेहूं में स्प्रे करने का। lassi जितनी भी पुरानी हो उतना ही अच्छा काम करेगी। जैसे आप देख सकते हैं ये घी निकाल लिया गया है। अब ये जो lassi आपकी बचती है इसको आपको कम से कम 10 से 15 लीटर एक एकड़ की आपको इसकी मात्रा चाहिए स्प्रे करने के लिए। तो कम से कम जितनी भी पुरानी lassi, 10 से 12 दिन पुरानी lassi हो, उतना बेटर काम करेगी। जो फंगस होती है वो फंगस नहीं लगने देगी आपकी गेहूं की फसल में। और ये भी lassi जो है हम धान की फसल में प्रयोग कर सकते हैं, हम सभी फसलों में इसका प्रयोग कर सकते हैं lassi का।
तो या आप लोगों को मैंने बताया दही प्रयोग करने में किसान भाइयों, मैं फिर से आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, मार्केट से दही लेके ना आए, उसको घर पे तैयार करें। जो खर्चा है वो ढाई सौ से या तीन सौ रुपये तक खर्च आएगा दही एक एकड़ की अगर हम डोज बनाते हैं तो। तो उसमें घी की मात्रा पूरी पाई जाएगी और जो पौधों का विकास वो तेज़ी से होगा, जब उसके ऊपर प्रकाश पड़ेगा, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया और तेज़ हो जाएगी, जिस कारण हमारी फसल में ग्रीनिश बढ़ेगी, हरापन आएगा, क्लोरोफिल की मात्रा तेज़ी से बढ़ेगी। तो किसान भाइयों, अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट में पूछ भी सकते हैं, हमारे किसान भाई उनको जवाब भी दिया जाएगा। तो किसान भाइयों, अगले वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ गन्ने की तीन नई प्रजातियाँ जो आई हैं, इस साल उसको लगाया गया था, बहुत ही सक्सेसफुल वैरायटियाँ हैं, प्रजाति है जो अगेती प्रजातियाँ हैं। तो अगले वीडियो में आप लोग वो देखेंगे ज़रूर, जानकारी आप लोग लीजिएगा अगले वीडियो में। आज के लिए इतना था, अगले वीडियो में बहुत जल्दी नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।